अगर आज माया बती, अखिलेश और राहुल के महा गड़बंदन से आप परिशान हैं तो ये वीडियो देखिए तो बताओ पार्थ नारायनी सेना लोगे या मुझे? मैं नारायनी सेना से सायता मांगने नहीं आया था वासुतेव मैं तो आप से सायता मांगने आया था, मुझे नारायनी सेना नहीं चाहिए तो ठीक है, मैं ही नारायनी सेना ले लेता हूँ महा भारत का ये सीन आप भूले नहीं होंगे, ये सीन ही महा भारत का क्लाइमेट्स था युद्ध की तैयारी हो रही थी महाभारत के इस युद्ध में कौन किसके साथ होगा इसकी तैयारी चल रही थी लेकिन दुष्ट दुर्योधन ने क्या किया भगवान कृष्ण को ठुकराकर नाराइनी सेना को ही साथ रखा जानते हैं क्योν क्यूंकि जो दुराचारी, भष्टाचारी, निरंकुष और अनैतिक होता है, वो कभी भगवान कृष्ण को अपने साथ नहीं रख सकता तो ठीक है, मैं ही नाराणी सिना ले लेता हूँ याद रखिए, आज भी महाभारत का वही द्रिश्य दोहराया जा रहा है एक तरफ पूरी की पूरी सेना खड़ी है, कोई दुर्योधन है, तो कोई दुशासन कोई शकुनी मामा बना है, तो कोई कर्ण है, लाचार से दिखने वाले अश्वत्थामा, द्रोणाचारी और भेश्म भी उधर ही खड़े है तो कोई अंधे धृत राष्ट की तरह खुद को लाचार बता रहा है अच्छा ये तो बताओ पार्थ, कि जब तुम मेरी नारायनी सेना मांग सकते थे, तो इस नहत्थे कृष्ण को क्यों मांग बैठे वासुदेव, युद में युद्धा से अधिक महत्व सार्थी का होता है इस महायुद में मुझे एक ऐसा सार्थी चाहिए, जिस पर मुझे संपूर्ण विश्वास हो अपने आपको जिसे सौप कर मैं अपनी सारी चिंताओं से मुक्त हो जाओ तो ऐसा सार्थी आपके अत्रिक तोर कौन हो सकता है वासुदेव आप सारी दिशाएं जानते हैं, सारे मार्ग जानते हैं आप मुझे रण भूमी में भटकने नहीं देंगे वासुदेव जबकि दूसरी तरफ हरजुन का सार्थी बनने के लिए भगवान, कृष्ण, स्वैम खड़े हैं फैसला आपको करना है पार्थ, मैंने तो कदाचित तुम्हारा सार्थी बनने के लिए ही जन्म लिया है ये तो मेरा सौभाग्य है वासुदेव आज मेरी विजए निश्चित हो गई अब आपको तै करना है कि दोहजार उन्निस के इस महाभारत के युद्ध में आपको किस के साथ रहना है सिर्फ एक बार जाती पाती छोड़ दो दोस्तों सिर्फ एक बार अपने स्वार्थ को छोड़ दो दोस्तों इस बार चुक गए तो दोबारा इस देश को नरेंद्र मोदी नहीं मिलेगा भावार में युगे युगे